नमस्कार दोस्तों, Shiv prakash classes में सभी साथियों का स्वागत है। दोस्तों, आज science का most important MCQ question series के विषय में डिस्कस करेंगे, जो परीक्षा में लगातार पूछा जाता है। तो दोस्तों, वीडियो में अंत तक बने रहें ताकि सभी क्वेश्चन का लाभ उठाएं। तो आज के सेशन का शुरुआत करते हैं। आपका पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर। जितने भी साथी Shiv prakash classes में जुड़ेंगे, सभी साथी यदि सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे ताकि अधिक से अधिक स्टूडेंट क्लास में जुड़ें और सभी क्वेश्चन का फ़ायदा उठाएं। और दोस्तों एक बात, सभी साथी कॉपी और पेन साथ में लेके बैठेंगे और हमारे साथ-साथ सभी क्वेश्चन को नोट करते चलेंगे ताकि आपको एक बार में ही याद ना हो तो दोबारा रिवीजन कर सकें। कम समय में आप दोबारा सभी क्वेश्चन को याद कर सकते हैं। तो चलिए अब आज का पहला क्वेश्चन, निम्न में से कौन से अम्ल में विटामिन नहीं है? निम्न में से कौन से अम्ल में विटामिन नहीं है? आपका ऑप्शन ए है फोलिक अम्ल, बी है ओलिक अम्ल, सी है पेंटोथेनिक अम्ल, डी है एस्कोर्बिक अम्ल। तो बताइए साथियों, आपका कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? आपका ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी ओलिक अम्ल। ओलिक अम्ल निम्न में से कौन से अम्ल में विटामिन नहीं है? तो ओलिक अम्ल में विटामिन नहीं है। तो आप जानते हैं सभी विटामिनों के रासायनिक नाम। विटामिन दो प्रकार के होते हैं, एक होते हैं जल में घुलनशील और एक होते हैं वसा में घुलनशील। तो पहले जानेंगे जल में घुलनशील विटामिन कौन-कौन से होते हैं। तो जल में घुलनशील विटामिन होते हैं बी और सी। जल में घुलनशील विटामिन होते हैं कौन-कौन से? बी और सी। अब जानेंगे वसा में घुलनशील विटामिन कौन-कौन से होते हैं। वसा में घुलनशील विटामिन होते हैं ए, डी, ई और के। जल में घुलनशील विटामिन होते हैं बी और सी। वसा में घुलनशील विटामिन होते हैं ए, डी, ई और के। अब जानेंगे सभी विटामिनों के रासायनिक नाम। पहले देखेंगे वसा में घुलनशील विटामिनों के रासायनिक नाम। पहले जानेंगे विटामिन ए। विटामिन ए का रासायनिक नाम क्या है? तो रेटिनॉल है। विटामिन ए का रासायनिक नाम रेटिनॉल है। विटामिन डी का रासायनिक नाम क्या है? कैल्सीफेरॉल है। विटामिन ई का रासायनिक नाम क्या है? टेकोफेरॉल है। विटामिन के का रासायनिक नाम क्या है? फिलिक्विनोन है। आप जानेंगे जल में घुलनशील विटामिनों के रासायनिक नाम। पहले जानेंगे सी। विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या है? तो एस्कॉर्बिक एसिड है। अब जानेंगे बी। विटामिन बी वन का रासायनिक नाम क्या है? थायमीन। विटामिन बी टू का रासायनिक नाम क्या है? राइबोफ्लेविन। विटामिन बी सी का रासायनिक नाम क्या है? मतलब vitamin B three. Vitamin B three का रासायनिक नाम क्या है? नियासिन। विटामिन बी फाइव का रासायनिक नाम क्या है? तो पेंटाथीन। विटामिन बी सिक्स का रासायनिक नाम क्या है? तो पायरिडॉक्सिन। विटामिन बी सेवन का रासायनिक नाम क्या है? तो बायोटीन। विटामिन बी नाइन का रासायनिक नाम क्या है? तो फोलिक अम्ल। और विटामिन बी ट्वेल्व का रासायनिक नाम क्या है? तो साइनोकोबाल्मिन। अब एक बार विटामिन बी वाला फिर से जान लेते हैं। विटामिन बी वन का रासायनिक नाम क्या है? थायमीन। विटामिन बी टू का रासायनिक नाम क्या है? राइबोफ्लेविन। और विटामिन बी थ्री का रासायनिक नाम क्या है? नियासिन। विटामिन बी फाइव का रासायनिक नाम क्या है? पेंटाथीन। विटामिन बी सिक्स का, का रासायनिक नाम क्या है? तो विटामिन बी सिक्स का रासायनिक नाम है पायरिडॉक्सिन। विटामिन बी सेवन का रासायनिक नाम क्या है? बायोटीन। और विटामिन बी नाइन का रासायनिक नाम क्या है? तो फोलिक अम्ल। विटामिन बी ट्वेल्व का रासायनिक नाम क्या है? साइनोकोबाल्मिन। तो आप सभी विटामिनों के रासायनिक नाम को एक जगह नोट कर लीजिएगा और इसे बार बार रिवीजन करिएगा ताकि आपको याद हो जाए। तो अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। आज के सेशन का दूसरा क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर। दूध एक कोलाइडी तंत्र है जिसमें, दूध एक कोलाइडी तंत्र है जिसमें आपका ऑप्शन ए है पानी वसा में घुला हुआ है, पानी वसा में घुला हुआ है। बी है वसा पानी में घुला हुआ है। सी है वसा और पानी एक दूसरे में घुले हुए हैं। डी है इनमें से कोई नहीं। तो बताइए साथियों आपका कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? आपका ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी वसा पानी में घुला हुआ है। दूध एक कोलाइडी तंत्र है जिसमें वसा पानी में घुला हुआ है। तो आज के सेशन का तीसरा क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर। मनुष्य की खोपड़ी में कितनी अस्थियां होती हैं? मनुष्य की खोपड़ी में, मनुष्य की खोपड़ी में कितनी हड्डियां होती हैं या अस्थियां होती हैं? आपका ऑप्शन ए है पाँच, बी है आठ, सी है नौ, डी है दस। तो बताइए साथियों आपका कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? आपका ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन बी यानी आठ। मनुष्य की खोपड़ी में कितनी हड्डियां होती हैं? तो आठ होती हैं। अब आइए सभी के नाम जान लेते हैं। एक होता है ऑक्सीपिटल, एक होता है ऑक्सीपिटल, इसमें कुल मिलाकर एक होती हैं, एक हड्डी होती है। ऑक्सीपिटल में एक हड्डी होती है। एक होता है टेम्पोरल, टेम्पोरल में दो हड्डी होती हैं। ऑक्सीपिटल में एक हड्डी, टेम्पोरल में दो हड्डी। एक होता है पेराइटल, पेराइटल में भी दो हड्डी होती हैं, पेराइटल में भी दो हड्डी होती हैं। एक होता है स्फेनोइड, इसमें एक हड्डी होती है, स्फेनोइड में एक हड्डी होती है। एक होता है इथेमोइड, इथेमोइड, इसमें भी एक हड्डी होती है। एक होता है फ्रंटल, फ्रंटल में भी एक हड्डी होती है। यदि आप सभी हड्डियों को गिनेंगे तो आपकी आठ हो जाएंगी। दो हो, हो गई टेम्पोरल और दो पेराइटल, चार, और एक फ्रंटल पाँच, ऑक्सीपिटल एक छः, स्फेनोइड एक सात और इथेमोइड एक आठ। कुल मिलाकर आपकी आठ हड्डी हो गई हैं। आप सभी हड्डियों को नोट कर लीजिएगा। तो खोपड़ी में कितनी अस्थियां होती हैं? तो आठ होती हैं। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। आज के सेशन का चौथा क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर।
मनुष्य के एक कान में कितनी हड्डियां होती हैं? मनुष्य के एक कान में कितनी हड्डियां होती हैं? आपका ऑप्शन ए है तीन, बी है चार, सी है पाँच, डी है छः। तो बताइए साथियों आपका कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? आपका ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन ए यानी तीन। मनुष्य के एक कान में कुल मिलाकर तीन हड्डियां होती हैं। अगर दोनों कान की बात करें तो कुल मिलाकर छः हड्डी हो जाएंगी। तो एक कान में तीन हड्डी होती हैं। आइए सभी के नाम जान लेते हैं। एक होता है मेलियस, एक होता है इनकस, एक मेलियस, दूसरा इनकस, तीसरा स्टेपिस। स्टेपिस जो होती है क्या कान की सबसे छोटी हड्डी होती है। ये सभी हड्डियां पेयर के रूप में पाई जाती हैं, यानी एक कान में मेलियस एक हड्डी तो दूसरे कान में भी एक हड्डी, दोनों मिलाकर दो हड्डी हो जाएंगी। इसी तरह दो दो मिलाकर कुल छः हड्डी हो जाएंगी तीनों को लेकर, मेलियस, इनकस, स्टेपिस। स्टेपिस कान की सबसे छोटी हड्डी होती है। अब देखते हैं आज के सेशन का पांचवा क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर। मेखलाएं, मेखलाएं में कितनी हड्डियां होती हैं? आपका ऑप्शन ए है पाँच, बी है छः, सी है सात, डी है नौ। तो बताइए साथियों आपका कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? आपका ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन बी यानी छः। मेखलाएं में कितनी हड्डियां होती हैं? तो छः हड्डियां होती हैं। आइए सभी का नाम जान लेते हैं। एक होती है स्कैपुला, दूसरी होती है क्लैविकल और तीसरी होती है पेल्विक गार्डर। पेल्विक गार्डर सभी में दो दो हड्डियां होती हैं। अगर आप सभी को काउंट करेंगे तो छह हड्डी हो जाएंगी। स्कैपुला और क्लैविकल ये दोनों कंधे में पाई जाती हैं और पेल्विक गर्डल या कहाँ पाई जाती हैं तो आपकी हिप बोन में पाई जाती हैं। पेल्विक गर्डल हिप बोन में पाई जाती हैं और स्कैपुला क्लैविकल ये आपकी कंधे में पाई जाती हैं। तो कुल मिलाकर आपकी छः हड्डी हो गई। अब चलते हैं आज के सेशन के छठवें क्वेश्चन पर। मानव की पाचन नली लगभग कितने फीट लंबी होती है? मानव की पाचन नली लगभग कितने फीट लंबी होती है? आपका ऑप्शन ए है सोलह, बी है अठारह, सी है बाईस, डी है बत्तीस। तो बताइए साथियों आपका कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? आपका ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन डी यानी बत्तीस। मानव की पाचन नली लगभग कितने फीट लंबी होती है? तो बत्तीस फीट लंबी होती है। आपका ऑप्शन डी सही हो जाएगा। तो आज के सेशन का सातवां क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर। पाचन तंत्र का हिस्सा नहीं है, पाचन तंत्र का हिस्सा नहीं है। तो बताइए साथियों आपका कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? आपका ऑप्शन ए है यकृत, बी है पित्ताशय, सी है कार्निया, डी है आंत। तो आपका ऑप्शन सही हो जाएगा पाचन तंत्र का हिस्सा नहीं है तो आपका ऑप्शन सही हो जाएगा सी यानी कार्निया।
बाकी यकृत, पित्ताशय, आंत ये सभी पाचन तंत्र का हिस्सा है। तो कॉर्निया पाचन तंत्र का हिस्सा नहीं है। यह कहाँ पाई जाती है? तो यह आपके आँख में पाई जाती है। आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कौन सा भाग दान दिया जाता है, तो कॉर्निया ही है जो आँख में आपका भाग दान दिया जाता है। अब देखते हैं यकृत। यकृत मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि है। यकृत मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, आठवें क्वेश्चन पर आपके स्क्रीन पर। दुग्ध प्रोटीन को पचाने वाला एंजाइम है। आपका ऑप्शन ए है पेप्सिन, बी है ट्रिप्सिन, सी है रेनिन, डी है इनमें से कोई नहीं। तो बताइए साथियों आपका कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? दुग्ध प्रोटीन को पचाने वाला एंजाइम है। आपका ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन सी यानी रेनिन। दुग्ध प्रोटीन को पचाने वाला एंजाइम है तो रेनिन है। आपका ऑप्शन सी सही हो जाएगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन, आज के सेशन का नौवां क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर। टीबिया नामक हड्डी किसमें पाई जाती है? आपका ऑप्शन ए है खोपड़ी में, बी है टांग में, सी है भुजा में, डी है मुंह में। तो बताइए साथियों आपका कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? आपका ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन बी यानी टांग में। टीबिया नामक हड्डी कहाँ पाई जाती है? तो टीबिया नामक हड्डी टांग में पाई जाती है। आपका ऑप्शन बी सही हो जाएगा। तो देख लेते हैं दोस्तों टांग में और कौन हड्डी पाई जाती है? एक हड्डी पाई जाती है कौन सी? तो टीबिया और एक फिबुला, यानी एक टांग में दो हड्डी पाई जाती हैं, एक होती है टीबिया और दूसरी होती है फिबुला। फिबुला एक टांग की बात हो रही है, एक टांग में दो हड्डी पाई जाती हैं, एक होती है टीबिया, एक होती है फिबुला। जो आपकी फिबुला हड्डी होती है यह सबसे चमकीली हड्डी होती है। और आपके जांघ में एक हड्डी पाई जाती है फीमर, जो शरीर की सबसे लंबी हड्डी होती है। तो अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, आज के सेशन का दसवां क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर। मनुष्य के जीवन काल में कितने दांत दो बार विकसित होते हैं? आपका ऑप्शन ए है चार, बी है बारह, सी है बीस, डी है अट्ठाईस। तो बताइए साथियों आपका कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? आपका ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन सी यानी बीस। मनुष्य के जीवन काल में कितने दांत दो बार विकसित होते हैं? तो बीस दांत दो बार विकसित होते हैं। अब आप जानना चाहेंगे कि दांत कितने प्रकार के होते हैं, तो आइए जानते हैं। दांत कुल मिलाकर चार प्रकार के होते हैं। एक होता है इंसीजर, इंसीजर जिसे क्या कहते हैं? जिसे कृंतक कहते हैं। एक होता है केनाइन जिसे रदनक कहते हैं। एक होता है प्रीमोलर, प्रीमोलर जिसे अग्र चवर्णक कहते हैं। एक होता है मोलर जिसे चवर्णक कहते हैं। अब जानते हैं इंसीजर, इसे क्या कहते हैं? कृंतक कहते हैं। इनमें कुल मिलाकर कितने दांत होते हैं? तो इंसीजर में आठ दांत होते हैं। इंसीजर में आठ दांत होते हैं। अब केनाइन में कितने दांत होते हैं? तो बताइए साथियों, इसमें चार दांत होते हैं। अब प्रीमोलर में कितने दांत होते हैं? तो इसमें आठ दांत होते हैं।
और मोलर में कितने दांत होते हैं? तो इसमें बारह दांत होते हैं। यानी दांत चार प्रकार के होते हैं। इंसीजर, जिसे हिंदी में कृंतक कहते हैं, इसमें आठ दांत होते हैं। दूसरा है केनाइन, इसमें चार दांत होते हैं, जिसे रदनक कहते हैं। तीसरा है प्रीमोलर, जिसे कहते हैं अग्रचवर्णक, इसमें आठ दांत होते हैं। और मोलर, इसमें बारह दांत होते हैं। अगर आप सभी को काउंट करेंगे तो आपके कुल मिलाकर बत्तीस दांत हो जाएंगे। आठ चार बारह, बारह बारह चौबीस और चौबीस आठ बत्तीस, तो आपके कुल मिलाकर बत्तीस दांत हो गए। आठ ये हो गए, आठ चार बारह, बारह आठ हो गए इंसीजर, चार हो गए केनाइन, आठ चार बारह और प्रीमोलर में आठ दांत हो गए, तो बारह आठ बीस और मोलर में बारह दांत बत्तीस दांत हो गए। तो अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। आज के सेशन का ग्यारहवां क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर। पित्त जमा होता है, तो बताइए साथियों आपका कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? पित्त जमा होता है, आपका ऑप्शन ए है पित्ताशय, बी है यकृत में, सी है प्लीहा में, डी है इनमें से कोई नहीं। तो बताइए साथियों आपका कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? आपका ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी पित्ताशय में पित्त जमा होता है तो पित्ताशय में जमा होता है। लेकिन पित्त निकलता कहाँ से है? पित्त का निर्माण कहाँ से होता है? तो पित्त का निर्माण यकृत से होता है। पित्त का निर्माण, पित्त का निर्माण यकृत से होता है, जिसे यकृत को क्या कहते हैं? लीवर कहते हैं, और पित्ताशय को गाल ब्लेडर कहते हैं। तो पित्त जमा होता है पित्ताशय में, पित्त निकलता है कहाँ से? तो यकृत से निकलता है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। पेसमेकर का संबंध किससे है? पेसमेकर का संबंध किससे है? आपका ऑप्शन ए है फेफड़ा, बी है गुर्दा, सी है हृदय, डी है दिमाग। तो बताइए साथियों आपका कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? आपका ऑप्शन सी सही हो जाएगा। पेसमेकर किससे संबंधित है? तो पेसमेकर हृदय से संबंधित है। पेसमेकर हृदय से संबंधित है। तो आज के सेशन का तेरहवां क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर। गति प्रेरक किससे संबंधित है? आपका ऑप्शन ए है गुर्दा, बी है मस्तिष्क, सी है हृदय, डी है फेफड़ा। तो बताइए साथियों आपका कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? आपका ऑप्शन सी सही हो जाएगा, हृदय। गति प्रेरक किससे संबंधित है? तो गति प्रेरक हृदय से संबंधित है। आप जानना चाहेंगे मस्तिष्क कितने प्रकार का होता है? तो मस्तिष्क तीन प्रकार के होता है। एक होता है फोर ब्रेन, जिसे अग्र मस्तिष्क कहते हैं, एक होता है मिड ब्रेन, जिसे मध्य मस्तिष्क कहते हैं, और एक होता है हिंड ब्रेन, जिसे पश्च मस्तिष्क मस्तिष्क कहते हैं। आप जानते हैं जो है मस्तिष्क तीन प्रकार का होता है। फोर ब्रेन जिसे अग्र मस्तिष्क कहते हैं, यह तीन प्रकार का होता है। एक होता है सेरिब्रम, सेरिब्रम, एक होता है थैलमस और एक होता है हाइपोथैलेमस। थैलमस जो होता है दर्द, ठंडा, गर्म पहचानने का कार्य करता है। हाइपोथैलेमस जो होता है यह शरीर का ताप नियंत्रित करता है। सेरिब्रम जो होता है यह मानव मस्तिष्क का सबसे विकसित हिस्सा है, मानव मस्तिष्क का सबसे विकसित हिस्सा है। अब जानते हैं मध्य मस्तिष्क, यह दो भागों में विभाजित होता है। एक होता है कॉर्पोरा क्वाड्रिजेमिना, एक होता है सेरिब्रल पेंडिकल। जो कॉर्पोरा क्वाड्रिजेमिना होता है इसका काम क्या होता है, या मस्तिष्क के, इसका काम क्या होता है, या मस्तिष्क, या मस्तिष्क नहीं, जो कॉर्पोरा क्वाड्रिजेमिना होता है यह स्वर्ण शक्ति, स्वर्ण शक्ति मतलब सुनने का नियंत्रण पर केंद्र करता है, मतलब सुनने पर नियंत्रण का केंद्र करता है। और जो कॉर्पोरा क्वाड्रिजेमिना होता है यह मस्तिष्क के अन्य भाग को मेरुरज्जु से जोड़ता है, मस्तिष्क के अन्य भाग को मेरुरज्जु से जोड़ता है सेरिब्रल पेंडिकल। और जो कॉर्पोरा क्वाड्रिजेमिना होता है यह स्वर्ण शक्ति तथा दृष्टि और देखने का भी नियंत्रण का केंद्र है। और जो पश्च मस्तिष्क होता है हिंड ब्रेन, या तीन भागों में विभाजित होता है। एक होता है सेरिबेलम, एक होता है मेडुला ऑब्लांगेटा और एक होता है पोन्स। तो यह तीन प्रकार में होता है, विभाजित होता है। तो आइए चलते हैं आज के सेशन के चौदहवें क्वेश्चन पर। लब डब ध्वनि किसकी क्रिया के कारण उत्पन्न होती है? जो लब डब ध्वनि होती है किसकी क्रिया के कारण उत्पन्न होती है? आपका ऑप्शन ए है बड़ी आंत, बी है छोटी आंत, सी है हृदय, डी है फेफड़ा। तो बताइए साथियों आपका कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? आपका ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी हृदय। जो लब डब ध्वनि होती है किसकी क्रिया के कारण उत्पन्न होती है? तो हृदय के कारण। जो आप कहते हैं हमारा हृदय धक धक कर रहा है या धक धक नहीं करता, एक बार लब की साउंड निकालता है और एक बार डब की साउंड निकालता है। तो लब डब ध्वनि किसकी क्रिया के कारण उत्पन्न होती है? हृदय की। अब आप देख जानना चाहेंगे कि छोटी आंत कितने भागों में विभाजित होती है और बड़ी आंत कितने भागों में विभाजित होती है। तो छोटी आंत तीन भागों में विभाजित होती है। एक होती है ड्यूडेनम, एक होती है जेजनम और एक होती है इलियम। छोटी आंत तीन भागों में विभाजित होती है, ड्यूडेनम, जेजनम, इलियम। और इसी तरह बड़ी आंत भी तीन भागों में विभाजित होती है, सीकम, कोलन, रेक्टम। रेक्टम किसे कहते हैं? मलाशय को। इसी से आपका बेस्ट पदार्थ बाहर निकलता है। ड्यूडेनम, इसमें क्या होता है? या ड्यूडेनम, जेलियम, इलियम। या छोटी आंत में क्या होता है? छोटी आंत के तीन पार्ट होते हैं, जो एक होता है ड्यूडेनम, एक होता है जीजनम, एक होता है इलियम। अब छोटी आंत की बात करें तो इसी में पाई जाती है एक बिली नामक संरचना होती है, जो अंगुली नुमा संरचना होती है। एक बिली नामक संरचना पाई जाती है जो अंगुली नुमा होती है। आपके एनटीपीसी में इस बार पूछा गया था, तो चलते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन पर। आज के सेशन का पंद्रहवां और लास्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर। मानव रुधिर का पीएच मान कितना होता है? मानव रुधिर का पीएच मान कितना होता है? आपका ऑप्शन ए है सात दशमलव दो, बी है सात दशमलव आठ, सी है सात दशमलव चार, डी है छः दशमलव छः। तो बताइए साथियों आपका कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? आपका ऑप्शन सी सही हो जाएगा, यानी सात दशमलव चार। मानव रुधिर का पीएच मान कितना होता है? तो सात दशमलव चार होता है। आपका ऑप्शन सी सही हो जाएगा। जितने भी साथी Shiv prakash classes में जुड़ेंगे सभी साथी चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और बेल आइकन जरूर प्रेस कर देना, क्योंकि कोई वीडियो का नोटिफिकेशन हो आप लगे सबसे जल्दी पहुंचे और आप सबसे पहले उसका फ़ायदा उठाएं। तो दोस्तों वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं। धन्यवाद। Thank you, love you all friends, bye bye, take care, have a nice day. धन्यवाद।